न्यूजीलैंड के खिलाफ दूसरे टेस्ट में भारत की हार के बाद WTC Points Table में हुआ बड़ा बदलाव। भारत को लगा बड़ा झटका, ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड खुश। तो दोस्तों, क्या है खबर की पूरी जानकारी, ये तो हम आपको बताएँगे ही। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ Cricket की खबरें सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, पुणे टेस्ट में न्यूजीलैंड ने भारत को हरा दिया है। रोहित शर्मा की अगुवाई वाली team india को 113 रनों से हार का सामना करना पड़ा। इस तरह न्यूजीलैंड ने भारतीय सरजमी पर सीरीज जीतकर इतिहास रच दिया। वहीं भारतीय टीम अपने घरेलू सरजमी पर तकरीबन 12 साल बाद टेस्ट टेस्ट सीरीज हारी है। इस हार के बाद वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के पॉइंट्स टेबल में बड़ा बदलाव हुआ है और भारत को बड़ा झटका लगा है। हालाँकि इस हार के बावजूद भारतीय team world test championship points table में Top पर कब्ज है, लेकिन दूसरे नंबर पर कब्ज ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच महज मामूली अंतर रह गया है। पुणे टेस्ट से पहले भारतीय टीम अड़सठ दशमलव जीरो छह परसेंट पॉइंट के साथ Top पर कब्ज थी, लेकिन हार के बाद जो अब बासठ दशमलव बयासी हो गया है। भारत के बाद ऑस्ट्रेलिया दूसरे नंबर पर कब्ज है। ऑस्ट्रेलिया बासठ दशमलव पाँच प्रतिशत पॉइंट्स के साथ भारत के बाद दूसरे स्थान पर है। इस तरह भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच बेहद कम फासला रह गया है। वहीं भारतीय टीम की हार और न्यूजीलैंड की जीत से श्रीलंका की संभावनाएँ बेहतर हो गई हैं। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बाद तीसरे नंबर पर श्रीलंका है। श्रीलंका पचपन दशमलव छप्पन पॉइंट परसेंटेज के साथ तीसरे नंबर पर है, जबकि न्यूजीलैंड पचास पॉइंट परसेंटेज के साथ चौथे पायदान पर पहुँच गया है। अब इस तरह वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की पॉइंट्स टेबल में चार टीमों के बीच रोमांचक जंग देखने को मिल रही है। इन टीमों के बाद साउथ अफ्रीका का नंबर है। साउथ अफ्रीका सैंतालीस दशमलव बासठ पॉइंट परसेंटेज के साथ पाँचवें नंबर पर है। वहीं England world test championship points table में छठे नंबर पर कब्ज है। इंग्लैंड के चालीस दशमलव उन्यासी प्रतिशत पॉइंट्स के साथ साउथ अफ्रीका के बाद छठे स्थान पर है। पाकिस्तान को इंग्लैंड के खिलाफ पहले टेस्ट में हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन इसके बाद पाकिस्तान ने शानदार अंदाज में वापसी की। पाकिस्तान ने दूसरे और तीसरे टेस्ट में इंग्लैंड को हरा दिया। अब Pakistan world test championship points table में तैंतीस दशमलव तैंतीस पॉइंट परसेंटेज के साथ सातवें नंबर पर है। बांग्लादेश तीस दशमलव छप्पन पॉइंट प्रतिशत के साथ आठवें और वेस्टइंडीज अठारह दशमलव बावन पॉइंट परसेंटेज के साथ नौवें स्थान पर है। फिलहाल दोस्तों, अब देखना होगा कि क्या भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ होने वाले बॉर्डर गावस्कर सीरीज को जीतकर डब्ल्यूटीसी के फाइनल में अपनी जगह बना पाती है या नहीं, यह देखने वाली बात होगी।